नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास में मैं उपस्थित हुआ हूं कि आपको थोड़ी सी गाइडेंस दे दूं। आपके एग्जाम के अंतिम एक दो दिन में या कुछ घंटों में आपको अपने दिमाग में कौन सी बातों को ठीक से रखना है। मैं उम्मीद करता हूं कि कम से कम एग्जाम के एक दिन पहले तो आप ये वीडियो देख ही रहे होंगे। जब आपका एग्जाम शुरू होने वाला रहेगा उससे एक दिन पहले यदि आप वीडियो देख रहे हैं, या कम से कम दो दिन, एक दिन से पहले आप जितना पहले देख लें बेटर होगा। अब एक दिन का भी समय नहीं बचा, एक घंटे पहले देख रहे हैं तब के लिए वीडियो नहीं है। लेकिन मैं आपको इस वीडियो में क्या बताने वाला हूं वो ऐसे कुछ पॉइंट्स हैं जो आपके 10 नंबर 5 नंबर बढ़ा देंगे थ्योरेटिकल में खासकर। अब जिसमें आप पहले ही 45 मार्क्स ला रहे हैं न्यूमेरिकल सब्जेक्ट, उनकी बात तो आप, आपके ऊपर है, लेकिन कुछ ऐसे नंबर गेनिंग स्टेप्स हैं जो मैं आपको इसमें डील करने वाला हूं, ठीक है। सबसे जरूरी चीज मैं आपको बता दूं यहाँ पे क्या, आपने अब तक अपनी पढ़ाई उम्मीद है ठीक से करी होगी। अगर आपने कुछ कमियां अपनी पढ़ाई में रखी हुई है तो मैं बताऊंगा अंतिम क्षणों में ज्ञान या फिर एनालिसिस करने के बजाय आप जो वन शॉट वीडियो हैं उनकी तरफ मूव करिए, उनको देख लीजिए, ठीक है ना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सेमेस्टर वाइज जिस सेमेस्टर का आप चल रहा है उसकी पूरी हर सब्जेक्ट की लिंक मैं एक लाइन से डलवा दे रहा हूं। आप चाहे किसी भी सेमेस्टर के हों, आप अपना सब्जेक्ट उसमें सर्च करेंगे और सब्जेक्ट के आगे लिंक पर प्ले कर देंगे, पूरा वीडियो आप देख सकते हैं। पहली बात, जब जो एग्जाम रहे आप उसको उसके अकॉर्डिंग देख के खत्म कर लीजिए वीडियो, और उसके पीडीएफ नोट्स एप्लीकेशन पर फ्री है, डाउनलोड कर लीजिए। अब मुद्दे पर आते हैं बात। कई सवाल आपके मन में आ सकते हैं कि कैसे हम लोग सर एग्जाम में बढ़िया स्कोर करें, अच्छा स्कोर करने के क्या-क्या तरीके हैं। तो पहला तरीका तो यही है कि पढ़ाई करें, और वो पढ़ाई का क्या रास्ता होगा। पढ़ाई कितनी भी अच्छी आपने कर ली, मैं अंतिम दिनों के लिए आपको बात बता रहा हूं, अगर ये बात आप मन से मान लेते हैं तो मेरा यकीन करिए फेल होने की कोई बात नहीं होगी और बैक वैक जैसा कुछ नहीं होगा, ग्रेस भी नहीं आएगा और आराम से आप सही तरीके से अच्छा नंबर गेन कर पाएंगे। अब उसमें महत्वपूर्ण बातें क्या है। पहली बात कि पिछले आंकड़ों को, पिछला वीडियो मैंने इस तरह का जब बनाया था तो मैंने बताया था कि बेटा कॉपी में नंबर लिखना या इमोशनल डैमेज करने का प्रयास मत करना। उसका कारण यह है कि अब एग्जामिनर केवल कॉपी नहीं देखता आपकी। सपोज करिए कि आपने अपने एग्जामिनर के कॉपी में कुछ नंबर वंबर लिखने का तरीका लगाया और हुआ क्या कि वही कॉपी दोबारा बोले गई, आरटीआई डाल दी किसी ने कि नहीं वो कॉपी खुलवाइए, और वो कॉपी में मान लीजिए आपने नंबर लिखा है और टीचर आपको पास कर दिया, तो फिर क्या होगा, वो टीचर की नौकरी चली जाएगी। इस वजह से जानबूझ करके उन, वो अब आपको फेल करेंगे। और पिछले सेशन में यही हुआ, जिन्होंने भी ऐसे अराजक काम किए थे उनको सीधे फेल कर दिया गया। तो आप इस चीज से अंदाजा लगा सकते हैं कि आपको कॉपी में कहीं भी नंबर वगैरह लिख के या उसके भरोसे पर कोई काम आपको नहीं करना। तो पहली चीज कि अपनी कॉपी में ऐसी कोई हरकत नहीं, तो पढ़ाई ही एक रास्ता बचता है आपके पास। अब पढ़ाई कैसे? तो पढ़ाई करने का एक सरल तरीका यह कि आपने सिस्टमेटिक सेमेस्टर से पढ़ाई की हो, और ऐसे भी लड़के जिन्होंने सेमेस्टर में खूब अच्छी पढ़ाई करी वो भी अंतिम दिनों तक यदि रिवीजन नहीं करते हैं, और रिवीजन शब्द बार-बार क्यों आ रहा है बीच में, क्योंकि ना आपके पास पॉइंट्स नहीं होते, नॉलेज होते हैं, नॉलेज होता है, जैसे आपके पास बहुत ज्ञान है लेकिन आप उसको ठीक से एक्सप्रेस नहीं कर पाएंगे, ठीक से लिख नहीं पाएंगे, और वो मुद्दा भी इसी वीडियो में क्लियर होगा। तो पहली जरूरी चीज कि अब तक आपने कुछ भी पढ़ा हो अपने लिए, कुछ भी समझा हो, सबके लिए एक मैराथन क्लास का जो सिस्टम है, जो हमने मैराथन क्लास में जो मेहनत करी है, वो पूरा आपको कंप्लीट करना है, चाहे आपने पढ़ाई करी हो चाहे आपने पढ़ाई ना करी हो। मैराथन क्लास का मतलब हमारा यहाँ पे सेंस क्या है मैराथन क्लास का, कि जो वरदान बैच चला, जो मैराथन क्लास की सीरीज चली, उसको आपको कंप्लीट करना है, चाहे आपने पढ़ाई करी हो चाहे ना करी हो, ठीक है। दूसरा, पहला काम, पहला काम स्टेप जो है नंबर लाने का, उसमें हम लोग पहला काम यदि कह लें तो पहला स्टेप है मैराथन क्लास या फिर कंप्लीट एक बार रिवीजन हो, और वो रिवीजन पूरे नोट्स अगर आपने खुद की बनाई हुई उससे कर लें तो बेटर है। ये कंपलसरी है, आप उसको किए हो तब भी करिए, नहीं किए हो तब भी करिए, मैं अपने सारे स्टूडेंट्स को कह रहा हूं। तो आप एक बार कंप्लीट रिवीजन करिए, पहला चीज, ठीक है ना, किसी भी सब्जेक्ट का। दूसरा, दूसरा महत्वपूर्ण स्टेप जो होगा वो क्या होगा उसमें, महत्वपूर्ण स्टेप में क्या, दूसरा काम आपको हर सब्जेक्ट का कम से कम एक, एक पेपर राइटिंग आपको करनी है, पेपर या क्वेश्चन पेपर राइटिंग करनी है। पेपर का मतलब पेपर या आंसर राइटिंग जिसको बोलते हैं, ठीक है ना, आंसर राइटिंग करनी है आपको। अभी आंसर राइटिंग से सर क्या मतलब है, आप कितने भी पढ़े हो, आपकी कलम में जंग लग गई है, इस जंग को हटाने के लिए आपको ये करना ही पड़ेगा। एक आंसर राइटिंग आपको करनी ही पड़ेगी इस जंग को हटाने के लिए। दूसरा, आंसर राइटिंग करने से आपका एक जो आंसर जब आप लिख रहे होंगे तो एक्सप्रेस करने का प्रयास करिए चीजों को। दूसरा, आंसर राइटिंग कैसे करना वो मैं बताऊंगा अभी, ठीक है ना। पहला आपको ये करना है काम कि आपको मैराथन क्लास मस्ट अटेंड। दूसरा, एक आंसर राइटिंग करनी है। फिर आंसर राइटिंग करने के बाद आप अपने आप को भी कुछ नंबर दे सकते हैं, आप चाहें तो अपनी कॉपी को सेल्फ एनालाइज कर लीजिए, सेल्फ एनालाइज कर लीजिए कॉपी को, ठीक है ना। अब मैं केवल एग्जाम की बात कर रहा हूं, मैं ज्ञान की कोई भी बात आज नहीं करूंगा आपसे, क्योंकि ज्ञान की बात हम लोग बहुत करते हैं और आप सुनते नहीं उस टाइम। तो चलिए, आप एग्जाम टाइम मेरे पास आए हैं, इसका मतलब आप केवल आप पास होने के मुद्दे से आ रहे हैं, ठीक है ना। सेल्फ एनालिसिस, आपको ये तीन चरणों में काम करने हैं। चलिए, ये काम आपने कर लिया एग्जाम के पहले, यानी ये आपने कब किया, बिफोर एग्जाम वाली। ये सारे स्टेप कब के हैं, तीनों स्टेप बिफोर एग्जाम आपने ये सब कर लिया, ठीक है ना।
अब एग्जाम वाले दिन क्या करना है, बिफोर एग्जाम, ठीक है, बिफोर एग्जाम। अब एग्जाम के दिन आपको जो चौथा स्टेप क्या करना है वो उस चीज को ध्यान रखिएगा। चौथा स्टेप एग्जाम के दिन आपको क्या करना है कि पहली बात कि एट आवर्स की स्लीप, एट आवर्स स्लीप आपकी कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है ना। कोई, कोई भी वीडियो लेक्चर नहीं, किसी की भी कोई वीडियो लेक्चर नहीं। यदि आपका मन है कि एक घंटा और पढ़ूंगा तो आपको मैं एक चीज बता दूं यहाँ पे कि आप वो आप किसी कॉपी से पढ़ सकते हैं, किसी नोट से। वीडियो लेक्चर कोई भी नहीं देखेगा लास्ट के आठ दस घंटे में कि थोड़ा सा वीडियो देख के चले जाए, नहीं करना है वो काम, चाहे किसी का वीडियो, मैं आप यही बात नहीं कर रहा हूं, किसी की भी वीडियो। एट आवर्स की स्लीप आपको लेकर के जानी है। इस दौरान आपका अंत में मन हुआ तो आप वीडियो नहीं देखेंगे, आप अपनी कॉपी पलटेंगे, ठीक है ना, सेल्फ बनाई हुई नोट। और एग्जाम के दौरान पांचवी चीज जो आपको करनी है वो इंपॉर्टेंट काम है। देखिए कई बच्चे पूछते हैं कि सर कॉपी कैसे लिखें, कॉपी कैसे लिखें, कॉपी भरना है कि नहीं भरना है, कि पॉइंटेड लिखना है, सर मैं अच्छा लिख के आया था, कॉपी भरा, मेरे को नंबर नहीं मिला। तो चलिए मैं आपसे कुछ बातें आपके सामने रखता हूं कि कॉपी को कैसे लिखना है, ठीक है ना। सड़क चलते आपको अचानक से कोई पसंद आ गया, सड़क चलते हुए अचानक से कोई दिखा और पसंद आ गया, आपको ये नहीं मालूम था कि इसके ऊपर ड्रेस ट्रेडिशनल अच्छी लगेगी, कि इसके ऊपर ड्रेस जो है वो वेस्टर्न अच्छी लगेगी, इसके माथे की बिंदी होगी कि नहीं होगी कि अच्छा लगेगा, ये सब नहीं दिखा, बस वो अच्छा लगा। एक ही चीज आपके दिमाग में आई कि बस वो अच्छा लगा, ठीक है ना। तो पहली बात कि आपकी कॉपी आप जब खोलते हैं तो आपको अच्छी लगनी चाहिए। अगर आपने कॉपी लिखनी शुरू की तो कॉपी अच्छी दिखनी चाहिए। और अच्छी एग्जामिनर के वे में सोचिए, एग्जामिनर आपसे क्या चाहेगा। लाइक मैं आपसे पूछता हूं, आपको अगर तीन चार घंटे की एक मूवी दिखाई जाए और कोई दस कोई मूवी दिखाई जाए, उससे बेटर आप शॉर्ट्स पलटते हैं। आजकल बहुत ज्यादा लोग शॉर्ट्स देख रहे हैं, ठीक है ना, ज्ञान की बात पंद्रह सेकंड में। तो आप एक चीज समझिए, एग्जामिनर भी उसी मानसिकता का है, वो भी हमारे और आपके जैसा ही है। वो भी नहीं चाहता है कि आप कॉपी में भर भर के पैराग्राफ लिखें, चाहे कितनी भी अच्छी बात हो। तो आप पहली बात कि यदि कोई बहुत अच्छी बात है तो हेडिंग में हाईलाइट करिए उसको, उस चीज को, जो भी आंसर आप कर रहे हैं हेडिंग में हाईलाइट करिए। पहली बात किसी भी आंसर के लिए लागू है। अब ये बात समझिए ध्यान से, मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि हेडिंग में हाईलाइट करिए और हाईलाइट करके लिखिए। और लग रहा है कि सर ये थोड़ा लंबा हो रहा है तो ब्रेक करिए, चार लाइन लिखने के बाद फिर अगली लाइन थोड़ा गैप देके तब शुरू करिए, ताकि सेंटेंस टूट टूट करके हर नई बात थोड़े नए पैराग्राफ से शुरू करिए। पहली बात, इससे एक ब्रेक मिलता है और ब्रेक से पढ़ने में अच्छा लगता है किसी चीज को, स्टैंजा खत्म होता है जब, ठीक है। तो कॉपी में आंसर लिखने का पहला शर्त यह है कि आपको अपनी खुद की कॉपी अच्छी लगनी चाहिए। दूसरी जरूरी बात यह है कि अच्छी लगने का सेंस एग्जामिनर के सेंस में क्या है, वो यह है कि वो पैराग्राफ वाइज या पॉइंट वाइज कॉपी अलग-अलग होनी चाहिए। लेकिन सर ये तो तब ना हो पाएगा जब मुझे किसी चीज का आंसर बहुत ही सटीकता से आ रहा हो। यदि सटीकता से ना आ रहा हो तो क्या करना चाहिए? देखिए एग्जाम में निश्चित रूप से कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो आपको अच्छे से आ रहे होंगे। शुरू के फर्स्ट, फर्स्ट, फर्स्ट के पांच से छह पेज जो होंगे कॉपी के, वही आपकी पूरी कॉपी का निर्धारण करते हैं। तो आप शुरुआत में वो क्वेश्चन उठाइए जिसको आप पॉइंट वाइज काफी सटीकता से कर पाए। ये अक्सर गलती होती है, बच्चा ये सोचता है कि मैं पहले सीक्वेंस से करूंगा, सीक्वेंस से करने के चक्कर में वो पहले इंप्रेशन खराब कर लेता है। तो मान लीजिए अगला क्वेश्चन उसने अच्छा लिखा, एग्जामिनर सोचा कि सात नंबर देना है कि आठ नंबर, तो पहले अगर उसने थोड़ा खराब लिखा है कॉपी को तो वो सात ही नंबर देगा, और अगर उसने पहले अच्छा लिख दिया है खूब, बाद में एक ऐसा क्वेश्चन आया कि सात आठ में एग्जामिनर कंफ्यूज हुआ, तो अब वो आठ नंबर देगा, क्योंकि उसकी मानसिकता आपने अपने लिए पहले ही क्या करी है, बदल दी है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, इससे थोड़ा सा असर पड़ेगा और वो थोड़ा सा असर हर क्वेश्चन में पांच नंबर का डिफरेंस ला देगा, ठीक है। तो पहली पांच से छह पेज को बहुत बेटर सिस्टमेटिक तरीके से लिखना है। दूसरी चीज, मैंने कहा कि क्या सर आंसर भर भर के लिखना है क्या पूरा पूरा? मैं कहता हूं कि कोई भरा पूरा अच्छा लगता है, कोई इंसान भी भरा भरा इंसान हो तो अच्छा लगता है, इतना भी ना भर जाए, समझ रहा ना, कोई भरा भरा अच्छा लगता है, मोटा थोड़ी अच्छा लगता है। कॉपी भी वैसे ही चाहिए आपको, आपकी कॉपी में आंसर एक लिमिट से ज्यादा भी ना हो, उससे कम भी ना हो। कॉपी जो अंधाधुन भर रहा है उसके भी नंबर कटेंगे, ये जान लीजिए। तुरंत समझ में आ जाता है कि किसका आंसर कितना ज्यादा होना चाहिए। तो ये ध्यान रखिएगा कि बहुत शॉर्टनिंग ना हो जाए, ठीक है, बहुत शॉर्टनिंग ना हो जाए और बहुत ज्यादा। आप इसको मैंने एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूं ताकि आप बेटर समझ पाए चीजों को कि जब मैं कहना क्या चाहता हूं। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा कि पहले पांच से छह page, first five to six page decides your marks. Decides का मतलब आपके मार्क्स को ये डिसाइड कर देते हैं, ठीक है। दूसरा रीजनेबल आंसर, ना तो भरना है इसको, ना तो कॉपी को आपको भरना है, रीजनेबल आंसर आपका होना चाहिए। और अब उस मुद्दे पर बात करेंगे कि आपको अगर क्वेश्चन का आंसर आ रहा हो तब ये करेंगे, नहीं आ रहा हो तब वो पैराग्राफ भरने वाला काम करिएगा। तब चूंकि पैराग्राफ भरने से क्या होता है जानते हैं, पैराग्राफ भरने से मैं आपको बता दूं, कि आपको यदि कोई किसी सब्जेक्ट पर बहुत अच्छी पकड़ है तब ये खराब कर देगा। क्यों? मान लीजिए किसी सब्जेक्ट में आपकी बहुत अच्छी पकड़ है, आपको लगा कि मैं 48 आउट ऑफ 50 करके आऊंगा, ठीक है ना, 48 कर जाऊंगा, और आपने उसका आंसर इस तरीके से कर दिया कि खूब भर भर के आंसर दे दिया है, तो ये 48 कभी नहीं आने वाला आपका। आपका कितना आएगा, 30, 32 ही आएगा। क्यों? क्योंकि आपने खूब पैराग्राफ भर दिया, वो ठीक से कॉपी आपकी समझ नहीं पाया, देख नहीं पाया, ठीक है। अगर आपको अब लग रहा है कि मेरा एक सब्जेक्ट काफी वीक है या इस सब्जेक्ट मेरा नहीं समझ में आ रहा है मुझे क्वेश्चन पेपर, उस केस में आपको लग रहा है कि मैं इसमें केवल 20 ही नंबर पाऊंगा, तब आप पैराग्राफ भरेंगे, आप फिर वो यही नंबर देगा, क्योंकि पैराग्राफ पे नंबर फिक्स है। तो कब आपको क्या करना है समझ में आया? जब आपको किसी चीज का आंसर खूब बढ़िया से आ रहा हो, तब के केस में आपको पैराग्राफ वाला काम नहीं करना है, एकदम डिजाइन करके अच्छे से। और अगर जब पैरा आ रहा हो, ठीक है ना आ रहा हो, तब के केस में जो चीज, जैसे कोई चीज पूछा गया और आंसर ठीक से नहीं पता, कुछ पॉइंट्स बड़े अच्छे से हैं, उसको आप अंडरलाइन कर दीजिए ब्लैक कलर से, तो वो पॉइंट उभर गया उसके, हाँ अच्छा उसका ये आंसर, बस वो पूरा पढ़ेगा ही नहीं पैराग्राफ, क्योंकि पैराग्राफ तो उसको पढ़ना ही नहीं है, किसी को नहीं पढ़ना है, ठीक है। दूसरा, diagrams says it all. Diagrams, diagrams इतनी बड़ी भूमिका निभाते हैं दोस्त। अगर मैं तुमसे मोटर पूछ दिया क्या होता है, या फिर मैंने तुमसे पूछ दिया कि पंप क्या होता है, या टरबाइन क्या होता है, या गेज प्रेशर, या फिर जो भी है, टाइप्स ऑफ बीम पूछ दिया, या तुमको मैंने मान लीजिए पूछ दिया कि थियोडोलाइट का, खैर थियोडोलाइट वगैरह का डायग्राम मना किया गया बनाने के लिए, कंटूर वगैरह के टाइप्स पूछ दिए और तुमने डायग्राम्स नहीं बनाया, तो वो तुम कितना भी अच्छा लिख लो, मेरा यकीन मानो वो जो डायग्राम वाला है वो नंबर ले गया। तो तीन चीजें, एक चीज कॉपी लिखते समय आपको जो ध्यान रखनी है वो है first five to six pages, that should be appropriate और प्रॉपर वे में। दूसरा, रीजनेबल आंसर लिखें उसका जितना होना चाहिए। तीसरा, डायग्राम्स इंक्लूड करें। बाकी इनके अंदर की जो बातें थी मैंने आपको समझाई। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना हो उसकी लिंक है, दी गई है, क्लिक करिए और पढ़ डालिए जो आपको दिक्कत लग रहा है सबका, क्योंकि ढूंढने में। अच्छा दूसरा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लेटेस्ट वीडियो की लिंक मिलेगी, लेटेस्ट रिवीजन का लिंक जो इस समय के लिए सबसे सही है। लेटेस्ट मतलब ये नहीं होता है कि आज ही वाला, लेटेस्ट मतलब ये होता है कि इस समय, इस समय आपके लिए जो सबसे सही है वो लेटेस्ट वीडियो लिंक आपको इस डिस्क्रिप्शन में रिवीजन की मिल जाएगी। I hope things are quite clear now. आपके एग्जाम के लिए मैं आपको शुभकामनाएं देता हूं, ऑल द बेस्ट बोलता हूं, लेकिन मैं आपसे फिर से एक बात कहता हूं, ये सारी जद्दोजहद उनके लिए है जिन्होंने पढ़ाई नहीं करी अच्छे से। आप अगर शुरू से ही अच्छा पढ़े हैं, मेरा यकीन करिए उस बच्चे का कॉन्फिडेंस अलग है, और जो शुरू से ही पढ़ाई किया है वो केवल इतने पर ध्यान दे दे, इस वाले तरीके पे, बाकी ऊपर के किसी तरीकों को उसकी जरूरत नहीं है, केवल नीचे की, तब भी उसका काम हो जाएगा अगर शुरू से उसने पूरा पढ़ा है तो। जो कुछ नहीं पढ़ा है वो भी अगर इस चीज पर ध्यान दे देगा तो उसके कोई भी क्वेरी मुझे नहीं लगता है कि बचेगी। ठीक है, अब बैक से तो निश्चित बचेंगे, अगर इतना आप फॉलो कर लिए हैं और ठीक से सुने हैं और गुने हैं तो आप बैक से बच जाएंगे, और जिसमें नंबर कम आ रहा था उसमें नंबर आपके बढ़ जाएंगे। इसी के साथ शब्दों को विराम देता हूं। कोई और क्वेरी ऐसी रह गई हो जो मैं इसमें आपको ना बताया हो तो कमेंट में डाल दीजिए। वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करिए, उसमें आपको पक्का है लेटेस्ट वीडियो को ऐड किया गया, क्योंकि एक सब्जेक्ट के कई वीडियो मिल जा रहे हैं यूट्यूब पे मेरे ही चैनल पे, तो उनको ना देख के जो दिया जा रहा है वही देखिए, मैं फिल्टर करके पूरा दे दे रहा हूं आपको। I hope things are clear now. दीजिए इजाजत, धन्यवाद।